नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड अनलॉक चार में और मिलेगी राहत, एक जुलाई से निजी स्कूल खोलने की मांग। झारखंड में मौजूदा लॉकडाउन की स्थिति कुछ और राहतों के साथ बढ़ सकती है। हालांकि लॉकडाउन की स्थिति को अभी पूरी तरह से खत्म नहीं किया जाएगा। अनलॉक थ्री की अवधि 24 जून की सुबह छः बजे समाप्त हो रही है। उम्मीद जताई जा रही है कि बुधवार को आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक में अगले सप्ताह के लिए आदेश जारी किया जाएगा। बता दें, झारखंड की हेमंत सरकार कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहती। यही वजह है कि सरकार ने विश्व प्रसिद्ध देवघर के श्रावणी मेले को लेकर अब तक कोई बैठक नहीं की है। इसकी पूरी संभावना है कि इस वर्ष भी श्रावणी मेला का आयोजन नहीं होगा। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में पिछले 21 दिनों में मानसून की स्थिति अच्छी रही है। इसके कारण राज्य में करीब 104 प्रतिशत ज़्यादा बारिश हुई है। बता दें, मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बताया कि उत्तर प्रदेश में बने चक्रवाती क्षेत्र का असर कम हो रहा है। इससे राज्य में बारिश में कमी देखने को मिल रही है। राज्य के विभिन्न हिस्सों में 24 जून तक ऐसे ही मौसम बना रहेगा। इसके बाद बारिश में कमी आने की संभावना है। राज्य के मौसम में 25 से बदलाव देखने को मिल सकता है। झारखंड में ब्लैक फंगस महामारी घोषित, पंद्रह प्रस्तावों पर लगी मुहर। झारखंड में ब्लैक फंगस को महामारी घोषित कर दी गई है। मंगलवार को हुई झारखंड कैबिनेट की बैठक में इस पर मुहर लगाई गई। इसके अलावा राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि के सीमांकन के लिए ड्रोन से सर्वे कराया जाएगा। बता दें, इसका पहला पायलट प्रोजेक्ट खूंटी जिला में चलाया जाएगा। सीएम hemant Soren की अध्यक्षता में आयोजित कैबिनेट की बैठक में पंद्रह प्रस्तावों पर मुहर लगाई गई है। इस बैठक में महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ संतानवे तथा झारखंड महामारी रोग विनियमन 2020 के आलोक में झारखंड महामारी रोग ब्लैक फंगस रेगुलेशन 2021 की स्वीकृति दी गई है। केंद्र सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी के लिए मुक्त किए गए कुल आठ करोड़ उनचास लाख रुपए की निकासी के लिए जेसीएफ से अग्रिम की स्वीकृति दी गई है। Jharkhandi youwa mage rojgar, हुआ ट्विटर पर ट्रेंड। झारखंड के युवा राज्य में रोजगार की मांग को लेकर ट्विटर अभियान चला रहे हैं। बता दें, तीन जुलाई तक चलने वाले इस ट्विटर अभियान का नाम Jharkhandi youwa mage rojgar रखा है। बता दें, पिछले 24 घंटे में यह अभियान पूरे देश में ट्रेंड कर रहा है। अब तक चार लाख से अधिक ट्वीट हो चुके हैं और देश भर में ट्वीट वाले हैशटैग में तीसरे स्थान पर रहा। युवाओं का कहना है कि झारखंड सरकार जिस प्रकार से युवाओं से पाँच लाख प्रति वर्ष रोजगार का वादा करके सत्ता में आई, लेकिन डेढ़ वर्ष बीत जाने के बाद भी न तो नियुक्ति परीक्षा हो सकी और न ही पूर्व में ली गई परीक्षा में चयनित अभ्यर्थी की नियुक्ति हो सकी है। बता दें, तीन जुलाई तक चलने वाले इस अभियान में युवा रोजगार नहीं मिलने पर आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं।
जुलाई से शुरू होगा पुलिसकर्मियों का प्रशिक्षण। झारखंड पुलिस के सभी लंबित प्रशिक्षण जुलाई महीने के पहले हफ्ते से शुरू हो जाएंगे। बता दें, राज्य पुलिस मुख्यालय ने इस संबंध में आदेश जारी किए हैं। आदेश के मुताबिक 15 जून तक के लिए राज्य पुलिस के सभी प्रशिक्षण कार्यक्रमों को रोक दिया गया था। नए आदेश में जिक्र है कि कोरोना महामारी का प्रकोप कम होने के बाद अब प्रशिक्षण की तैयारी चल रही है। सभी जिलों के एसपी व पुलिस इकाइयों को आदेश दिया गया है कि वह उन पुलिसकर्मियों की सूची तैयार रखें जिनकी ट्रेनिंग होनी है। बता दें, पुलिस मुख्यालय के आदेश के मुताबिक प्रशिक्षण के लिए सभी पुलिसकर्मियों का वैक्सीनेशन जरूरी है। झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल गठित, सीएम हेमंत होंगे पदेन अध्यक्ष। झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल यानी आदिवासी सलाहकार समिति गठित कर दी गई है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren इसके पदेन अध्यक्ष होंगे। मंत्री चंपई सोरेन उपाध्यक्ष होंगे। विधायक स्टीफन मरांडी, नीलकंठ सिंह मुंडा, बाबूलाल मरांडी, बंधु तिर्की सदस्य मनोनीत होंगे। मनोनीत सदस्यों में पूर्वी सिंहभूम के विश्वनाथ सिंह सरदार और अनगढ़ा रांची के जमल मुंडा भी शामिल हैं। झारखंड में दिसंबर तक पूर्ण टीकाकरण का लक्ष्य। झारखंड सरकार ने दिसंबर तक पूरी आबादी के टीकाकरण का लक्ष्य रखा है। इसे लेकर टीकाकरण की गति बढ़ाने के निर्देश सभी उपायुक्तों और सिविल सर्जनों को दिए हैं। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के राज्य नोडल पदाधिकारी के अनुसार इस लक्ष्य को पाने के लिए टीका केंद्रों की संख्या तथा आवश्यक मानव संसाधन बढ़ाने की तैयारी चल रही है। सप्ताहांत के तीन दिन शुक्रवार, शनिवार एवं रविवार के अलावा अन्य दिन भी टीकाकरण का विशेष अभियान चलाने की तैयारी है। इसमें एक लाख से अधिक लोगों का टीका लगाया जा सकेगा। झारखंड में लर्निंग और ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की प्रक्रिया शुरू। कोरोना केस में कमी आने के बाद परिवहन विभाग ने फिर से लर्निंग और ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की अनुमति दे दी है। बता दें, सोमवार को विभाग की आयुक्त किरण पासी के हस्ताक्षर से यह आदेश जारी किया गया। सभी डीटीओ को लाइसेंस बनाने की प्रक्रिया को तत्काल शुरू करने का निर्देश दिया गया है। परिवहन आयुक्त के अनुसार आम लोगों की परेशानियों व राजस्व में हो रही क्षति को देखते हुए उक्त आदेश जारी किए गए हैं। ब्लैक फंगस का एक संदिग्ध मरीज, कुल 136। झारखंड में मंगलवार को ब्लैक फंगस का एक संदिग्ध मरीज मिला है। बता दें, राज्य में ब्लैक फंगस के कुल मरीजों की संख्या 136 हो गई है। ब्लैक फंगस से अब तक 26 मरीजों की मौत हुई है। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने मंगलवार को प्रेस वार्ता में बताया कि 136 मरीजों में बयासी मरीजों में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि चौवन मरीज संदिग्ध हैं। झारखंड में 110 नए केस मिले हैं। झारखंड में दो मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या 5102 है। वहीं एक्टिव केस की संख्या 1417 है। भारत में पचास हज़ार सात सौ चौरासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छः लाख अड़तीस हज़ार अड़तीस है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची चार सौ बासठ, पूर्वी सिंहभूम एक सौ चौवन, हजारीबाग अंठानवे, बोकारो उनचास, धनबाद इकहत्तर, रामगढ़ नौ, पश्चिमी सिंहभूम सैंतीस, कोडरमा नौ, पलामू बाईस, देवघर छत्तीस, गुमला छप्पन, गिरिडीह सैंतीस, खूंटी छत्तीस, लातेहार सोलह, सरायकेला खरसावां चौवालीस, सिमडेगा एक सौ तीन, गढ़वा छब्बीस, लोहरदगा अठारह, चतरा उनचास, गोड्डा दस, जामताड़ा चौबीस, साहेबगंज सत्रह, दुमका तैंतीस, पाकुड़ में एक मरीज एक्टिव हैं। देवघर से सात साइबर अपराधी गिरफ्तार। साइबर थाना की पुलिस ने साइबर अपराध के सात आरोपितों को गिरफ्तार किया है। बता दें गिरफ्तार आरोपितों में से तीन सहोदर भाई हैं जो मिलकर वारदात को अंजाम देते थे। बता दें साइबर थाना में आयोजित प्रेस वार्ता में पुलिस उपाधीक्षक नेहा बाला ने बताया कि एसपी धनंजय कुमार सिंह को मिली गुप्त सूचना पर डीएसपी मंगल सिंह जामुदा के नेतृत्व में छापेमारी टीम का गठन किया गया और मार्गो मुंडा थाना क्षेत्र के बंसजोरा गांव व सवारा थाना क्षेत्र के सरसुरा गांव में एक साथ छापेमारी कर सात आरोपितों को गिरफ्तार किया गया है। टीपीसी एरिया कमांडर किशुन गांझू गिरफ्तार। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन तृतीय प्रस्तुति कमेटी के एरिया कमांडर किशुन गांझू उर्फ समीर को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें एसपी ऋषभ कुमार झा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस की टीम ने कार्रवाई करते हुए टीपीसी के एरिया कमांडर किशुन गांझू को चतरा जिले के लावालौंग थाना क्षेत्र स्थित कल्याणपुर टोला के पीराटांड जंगल से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने गिरफ्तार उग्रवादी के पास से इंसास राइफल, दस जिंदा गोली और एक मैगजीन बरामद की है। भाजपा 25 जून को मनाएगी आपातकाल विरोध दिवस। प्रदेश भाजपा देश में लगाए गए आपातकाल की बरसी 25 जून को काला दिवस एवं आपातकाल विरोध दिवस के रूप में मनाएगी। बता दें भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दिनेशानंद गोस्वामी ने मंगलवार को प्रेस वार्ता में कहा कि सैंतालीस वर्ष पूर्व इंदिरा गांधी ने सत्ता। बाबूलाल ने डीजीपी को लिखा पत्र। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने राज्य के पुलिस महानिदेशक को पत्र लिखकर पुलिस पर भेदभावपूर्ण कार्रवाई करने का आरोप लगाया है। मंगलवार को लिखे गए पत्र में मरांडी ने कहा है कि प्रदेश भाजपा राज्य के पुलिस प्रशासन के भेदभावपूर्ण रवैया का कड़ा प्रतिवाद करती है। रांची पुलिस ने विगत दिनों किसानों की समस्याओं को लेकर भाजपा द्वारा हुए खेतों में धरना प्रदर्शन के बाद कोविड प्रोटोकॉल के उल्लंघन का आरोप करते हुए भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं पर मुकदमा दर्ज किया है।
रांची पुलिस के गश्ती वाहनों के जीपीएस सिस्टम होंगे दुरुस्त। रांची जिला में नियमित गश्त करने वाले पुलिस वाहन के मूवमेंट पर वरीय अधिकारियों की नज़र रहेगी। इसके लिए गश्त व्यवस्था वाले सभी वाहन अब जीपीएस से लैस होंगे। इसमें गश्त वाहनों में पहले से लगे और काम नहीं कर रहे जीपीएस सिस्टम का दुरुस्तीकरण भी शामिल है। बता दें, सिस्टम दुरुस्त होने के बाद पेट्रोलिंग ड्यूटी में लगे पुलिसकर्मी लोकेशन की वास्तविक जानकारी नहीं देने पर बच नहीं सकेंगे और न ही ड्यूटी के दौरान अब वहीं वाहन खड़ा कर कर आराम फरमा सकेंगे। इसके अलावा लंबी दूरी तक मूवमेंट की जानकारी देकर तेल की गड़बड़ी भी पकड़ी जाएगी। पीएम केयर फंड से झारखंड में लगेंगे अड़तीस पीएसए प्लांट। झारखंड में पीएम केयर फंड से कुल अड़तीस पीएसए प्लांट लगाए जाएंगे। बता दें, सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि सभी पीएसए प्लांट छः से आठ सप्ताह में बनकर तैयार हो जाएंगे। उन्होंने बताया कि हर पीएसए प्लांट में दो टेक्निकल पर्सन को प्रतिनियुक्त किया जाएगा। सभी प्लांट में एक एक नोडल अफसर नियुक्त किए जाएंगे, जिनके कंप्लीट कोऑर्डिनेशन में सारा काम किया जाएगा। अभिभावक संघ की बैठक आज। झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि झारखंड सरकार का आदेश जो पिछले साल 25 जून को निकाला गया था वह आज भी प्रभावी है। उसको देखते हुए स्कूल ट्यूशन फीस के अलावा कहीं कोई दूसरी फीस नहीं ले सकता। आदेश के बावजूद राज्य के संबद्धता प्राप्त स्कूलों ने अलग अलग कई मदों में शुल्क की वसूली की है। इस पर अविलंब रोक लगाई जानी चाहिए। अजय राय ने बताया कि इस मुद्दे पर बुधवार को रांची उपायुक्त छवि रंजन के साथ अभिभावक संघ की बैठक दोपहर एक बजे रखी गई है। आर्थिक तंगी झेल रहे पुरोहितों व छोटे दुकानदारों के लिए खुलेगा बाबा मंदिर का खजाना। कोरोना काल के चलते देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर पिछले एक साल से बंद है। बता दें, मंदिर बंद होने के कारण इस पर आश्रित लोगों को पेट पालने में परेशानी हो रही है। हजारों घर के चूल्हे इसी मंदिर पर टिकी है। लिहाजा मंदिर प्रशासन ने पुरोहित परिवारों और आसपास के छोटे दुकानदारों के बीच सूखा राशन वितरण करने का निर्णय लिया है। मंदिर कमेटी के अध्यक्ष व जिले के डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने बताया कि जिला प्रशासन व मंदिर प्रशासन की ओर से तीर्थ पुरोहितों व छोटे दुकानदारों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें, देवघर डीसी ने बताया कि बुधवार यानी 23 जून से मंदिर कार्यालय से खाद्यान्न का वितरण किया जाएगा। चतरा से चार टीएसपीसी गिरफ्तार। तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी यानी टीएसपीसी के दुर्दांत उग्रवादी किशुन गांझू उर्फ समीर को चतरा पुलिस ने सीआरपीएफ 190 बटालियन के सहयोग से गिरफ्तार कर लिया है। उसकी गिरफ्तारी गुप्त सूचना के आधार पर हुई है। बता दें, उसके पास से एक स्वचालित हथियार, दस कारतूस और दूसरे दस्तावेज बरामद हुए हैं।
रांची एयरपोर्ट से पटना दरभंगा के लिए सीधी उड़ान। रांची का बिरसा मुंडा एयरपोर्ट फिर से गुलजार होने लगा है। बता दें, यहां से आवागमन करने वाले फ्लाइटों की संख्या में बढ़ोतरी होने लगी है। रविवार को इस एयरपोर्ट से 23 फ्लाइटों ने आवागमन किया। यही नहीं, एयरपोर्ट से आवागमन करने वाले यात्रियों की संख्या भी बढ़कर 4000 के करीब पहुंच गई है। अब माना जा रहा है कि जल्द ही एयरपोर्ट से पटना और दरभंगा के लिए भी फ्लाइटों का आना जाना शुरू होगा। इसके लिए कवायद शुरू हो गई है। रांची सदर अस्पताल का चाइल्ड कोविड वार्ड जल्द होगा शुरू। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को सिविल सर्जन रांची के सदर अस्पताल में बनाए जा रहे चाइल्ड कोविड वार्ड की ताज़ा जानकारी ली। सिविल सर्जन ने बताया कि आगामी दो से तीन दिनों में चाइल्ड कोविड वार्ड पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। सदर अस्पताल में 60 बेड के चाइल्ड कोविड वार्ड के लिए उपायुक्त ने पैरामेडिक्स और डॉक्टर्स की ट्रेनिंग नियमित समय अंतराल पर कराने का निर्देश दिया। राज्यपाल ने चार विश्वविद्यालय में नियुक्त किए वित्त सलाहकार। झारखंड की राज्यपाल सह कुलाधिपति द्रौपदी मुर्मू ने राज्य के चार विश्वविद्यालयों में वित्त सलाहकारों की नियुक्ति कर दी है। बता दें, स्क्रीनिंग कमेटी की अनुशंसा पर यह नियुक्ति की गई है। इसके तहत राज्यपाल ने Indian audit and account department के senior deputy account general Devashish Goswami को रांची विश्वविद्यालय का वित्त सलाहकार नियुक्त किया है। एयरपोर्ट पर आरटीपीसीआर अनिवार्य। कोरोना वायरस की तीसरी लहर को देखते हुए रांची जिला प्रशासन फिर अलर्ट हो गया है। बता दें, रांची एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन पर आने और जाने वाले यात्रियों की कोरोना जांच शुरू हो गई है। रांची एयरपोर्ट पर बाहर से आने वाले यात्रियों के लिए बहत्तर घंटे पुरानी आरटीपीसीआर की कोरोना जांच रिपोर्ट अनिवार्य कर दी गई है। जो यात्री बिना आरटीपीसीआर के रिपोर्ट के रांची एयरपोर्ट पर उतर रहे हैं, उनकी जांच कराई जा रही है। यही हाल रांची और हटिया रेलवे स्टेशन का भी है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.